तब भी को पता है दिल्ली में आप लोगों ने देखा ही होगा जितने भी दिल्ली वाले हो तो यहां आना बहुत ही प्याना नजारा मेरे कुछ आप देखे रहे हो तुरह डलता हूं क्या नजारा जब अच्यार और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज यार कमेंट लाइक चिरू करना में खेर करना जली एक शिचार बीज के नजारे लीजेए। झाल झाल आप जमना रिवार्ड कितने सुन्दर नजा रहा है बहुत ही अच्छा नजारा बहुत ही घजब आप प्लीज यहां पर आईए आप लोगों से जितने दिल्ली के और दिल्ली एंसियार के लोग है एक पैस्ट हो यह देखे शूरत ढलता हुआ और निचे से सुन्दर से अमना नदी भैरी है तो प्लीज आप फैमिली साथ कभी आ देखें आप चारत रफ देखें कितना अच्छा नजारा है वो सामका जिस टैम में गया च्छेवस के 43 मिनट हो रहे थे और बहुत ही अच्छा नजारा था तो मैंना पताई कैसा लगा है यह प्यारा लग रहा है यह सूरज जुपतावदर कसम से और यह बहुत प्यारा जारा यह बढ़ा दिल्ली में कम नहीं जारे से उच्छा यह जो आप देख रहे ना उदर आपको बहुत ही प्यार नजार लेकित जांगा नहीं सकता कि वह साइड है आप रहे है कि लो मजे ले रहे आप देख ने वह जो सबसे पुराना पुल है वो उस साइड वाला है वह जाम लग्षुरा लेकर आपनी है, तो आपनी की पाउन किन झाल राह मतीकार कि बचल है.. पाँ है, व्यावाजरी धिल राह मैंन कि अगर दोस्ता कर आपको यह जाना था आप साम को जाओ छे-साथ बजी के करीब गर्में मैं मुझे सनलेट का नजार होता है आपको बहुत इच्छा लगेगा और दूसरे जो एक बात और मैं आपको पता दू जबसे यह ब्रीज बना है तो जो पहले उस साइट में छोटा बरीज करता था अभी भी है वह तो ठाप एक तो जो पहला तो टूटा हुआ था और दूसरा जब मैं यहां से कभी गाड़ी लेकर जाता था जा जब बहुत पुरे जाना होता था में दो करावल-नगर के लिए शाधरा के लिए यहां से निकल सकते आराम से ठीक है तो वहां जवाद से निकलने में हमें एक घंटा लगाता था ट्रैफिक में जवाद से निकलागा उसको पता ही होगा ठीक है क्योंकि बहुत पराना ब्रीज है और इस ब्रीज का काम है जो काफी सालों से चल रहा था जो अब जाकर कंप्लीट हुआ है ठीक है और देखे कितना बढ़िय है और काफी मजबूत है और जो यह सबस्पर आप मतलब प्रोटी पर देख रहे हैं तो यहां बत सुनने माया था कि यहां पर एक लैंप बनेगा और यहां पर जो यह तो टांगों की तरह खड़े हुए पिल्लर इनमें जो लिप्ट लगाए गई है उपर जाने के लिए य